प्रोग्राम में आपका स्वागत है PCS करण नियूज में चर्चा का विश्य है भारतीय कपास परिशत का गठन भारत सरकार ने हाल ही में भारतीय कपास परिशत के गठन की घोशना की है इस परिशत की पहली बैठक 28 मई 2022 को आयोजित की जाएगी इस परिशत के गठन का निर्ण ने कपास मूल्य श्रिंखला से संबंदित तमाम हितधारकों के साथ आयोजित बैठक में लिया गया जान लेते हैं भारतीय कपास परिशत के बारे में इस परिशत का गठन सुरेश भाई कोटक की अध्यक्षता में किया गया है इस परिशत का प्रार्थमिक कार्रे कपास और धागे के मूल्य निर्धारन से संबंदित मुद्दों को हल करना और इस कशेतर में ठोस सुधार लागू करना है गौर्दलबे की कपास की कम उत्पादकता इस कशेतर से जुड़ी सबसे बड़ी चुनोती है जिसके कारण कपास के उत्पादन में कमी आती है यह परिशद इसी चुनोती को हल करने में मदद करेगा नज़र डाल लेते हैं भारत में कपास उत्पादन पर कपास एक महत्वपूंट फाइबर और नगदी फसल है जो भारत की और द्योगिक और क्रिशी अर्थ्विवस्था में प्रमुख भूमिकानि भाती है भारत दुनिया में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक और तीसरा सबसे बड़ा निर्यातक है भारत कपास का सबसे बड़ा उभोगता भी है भारत हर साल लगबग 6 मिलियन टन कपास का उत्पादन करता है जो विश्व कपास का लगबग 23 प्रतिशत है